Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है। चैप्टर चल रहा हमारा चुंबकत्व एवं द्रव, ओके, मतलब कि Magnetism एंड मैटर। तो बच्चों इस चैप्टर के दो पार्ट हैं। सबसे पहला पार्ट जो इसका है जिसका नाम है चुंबकत्व यानी Magnetism. तो इसमें सबसे पहले हम क्या होता है, जो हमारे पास ऑर्डिनरी मैग्नेट होता है, ओके, और वो हमारे पास मैग्नेट कई टाइप के होते हैं, ओके, जिसमें एक हमारे पास आता है दंड चुंबक जिसे हम बार मैग्नेट बोलते हैं इंग्लिश में, एक हमारे पास आता है नाल चुंबक जिसे हम हॉर्सशू मैग्नेट बोलते हैं। तो हमें इन मैग्नेट की क्या पढ़नी है, प्रॉपर्टी पढ़नी है। पहले चैप्टर में हमें इन मैग्नेट की प्रॉपर्टी पढ़नी है। और जो दूसरा पार्ट है इस चैप्टर का, उसमें हमें क्या पढ़ना है, मैटर के बारे में पढ़ना है। तो भाई कौन सा मैटर, मतलब दुनिया के जितने भी मैटर हैं सबके अंदर चुंबक को लेकर के कुछ प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, तो उन्हें हमें उन प्रॉपर्टीज़ को पढ़ना है, ठीक है ना। तो देखिए ये तो इतना अपना सिलेबस है। तो सिलेबस में सबसे पहले हमारे पास में क्या है, कूलाम का व्युत्क्रम वर्ग का नियम। और कूलाम का व्युत्क्रम वर्ग का नियम किस पर लगता है, देखिए जैसे आपने <clears throat> इसके पहले, जैसे आपने इसके पहले जो है वो पढ़ा था इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मतलब कि कूलाम का स्थिर वैद्युत नियम। तो वहाँ पर क्या हुए थे, दो आवेश हुआ करते थे, प्लस क्यू और माइनस क्यू, इनके बीच में विद्युत बल लगा करता था, ओके, आकर्षण या प्रतिकर्षण। तो इसी तरीके से जैसे वहाँ विद्युत आवेश होते थे, यहाँ पर चुंबकीय ध्रुव होते हैं, चुंबकीय ध्रुव। तो चुंबकीय ध्रुव होता है, एक होता है नॉर्थ और एक होता है साउथ। और इस चुंबकीय ध्रुव के जो ध्रुव प्राबल्य होते हैं, एक होता है एम नॉर्थ और एक होता है एम साउथ। जैसे वहाँ पर दोनों आवेश परिमाण में बराबर होते थे, मतलब क्यू का परिमाण और माइनस क्यू का परिमाण बराबर होता था, वैसे यहाँ भी नॉर्थ का जो परिमाण है और वो जो साउथ का परिमाण है दोनों ही बराबर हुआ करता है। और इसको आप क्या समझ सकते हो, एम। तो दोनों ही अपने पास में ध्रुव हैं। इन ध्रुवों के बीच में जो लगने वाला बल होता है, ओके, इन ध्रुवों के बीच में लगने वाला बल जो होता है न्यूटन के फॉर्मूले से F is directly proportional to इनके ध्रुव प्राबल्य के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती। इनका ध्रुव प्राबल्य पहले वाले का क्या है, मान लीजिए एम वन, दूसरे वाले का एम टू, ओके। आपके पास कोई रैंडम व्यवस्था है, दो ध्रुव हैं आपके पास में, एक है एम वन और एक है एम टू, ओके। सो एक, एक का ध्रुव प्राबल्य एम वन है, दूसरे का ध्रुव प्राबल्य एम टू है, तो F proportional to M one into M two and F is inversely proportional to R square. Give this number one and give this number two. So F is directly proportional to M one M two M two upon R square. यदि इसको हल करते हैं तो F is equals to K M one M two upon R square. भाई आर क्या मैं बताना भूल गया, आर है दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी, okay. F is equals to K M one M two upon R square. यहाँ पर के जो है नियतांक आने वाला है, ओके, तो यहाँ पे बल हो जाएगा F is equals to mu naught upon four pi, जो नियतांक है mu naught upon four pi M one M two upon R square. तो ये हो गया, इस बल को क्या बोलते हैं, दो ध्रुवों के बीच में, दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच में लगने वाला बल। और याद रखिएगा यहाँ पे एम वन और एम टू क्या है, एम वन और एम टू यहाँ पे ध्रुव प्राबल्य थे, अभी जो आपको बताए गए M one and M two, ये क्या थे, ध्रुव प्राबल्य।
प्राबल्य, यहाँ मैंने स्मॉल एम का इस्तेमाल किया, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ध्रुव प्राबल्य क्या होती? किसी ध्रुव की ताकत, किसी ध्रुव की ताकत। ओके, तो ध्रुव प्राबल्य की इकाई नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ampere metre, ampere metre. Okay, ध्रुव प्राबल्य की इकाई होती है एम्पियर मीटर, और F is equals to होता है mu naught upon four pi, okay, M one into M two upon R square. तो यहाँ से इस चीज़ का यूज़ करके मैं mu naught upon four pi की इकाई निकाल सकता हूँ बड़े आराम से। तो देखिए F into R square upon में M one into M two is equals to mu naught upon four pi. Okay, तो देखिए एफ कितना होता है यहाँ से, यहाँ से यदि इसकी वैल्यू निकालूँ मैं तो एफ होता है न्यूटन, आर स्क्वायर मतलब मीटर स्क्वायर, ये क्या होता है एम पहला वाला हो गया एम्पियर मीटर, दूसरा वाला भी हो गया क्या एम्पियर मीटर, तो मीटर से मीटर स्क्वायर दोनों कैंसिल हो गए, तो आंसर कितना आ जाएगा? <clears throat> Okay, इसका आ जाएगा न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर। तो इसकी mu naught upon four pi की जो इकाई होगी न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर। सो आप लिख सकते हैं mu naught upon four pi, इसकी वैल्यू कितनी होती है, इसका परिमाण होता है दस की पावर माइनस सेवन, ओके, और न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर, ये इसका वैल्यू हो गया। तो चलिए ये हो गया हमारे पास, हमने कूलाम का नियम पढ़ा दिया। अब देखते हैं कि कूलाम के नियम के बाद अपन को बताना है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। बच्चों आपने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ा था, जस्ट बिल्कुल वैसे ही चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। आपको याद होगा कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मैंने क्या पढ़ाई थी। ओके, तो ये आपके पास में कोई विद्युत आवेश रखा हुआ है Q1, और यहाँ पर इसके कारण इस पर बल महसूस लगता है। ओके, ये आवेश मान लो Q है, और Q आवेश के कारण क्या बल महसूस होता है F। Okay, और यहाँ पर आवेश कितना है Q not, यहाँ पर आवेश कितना है Q not. इसे बोलते हैं स्रोत आवेश और इसे बोलते हैं टेस्ट आवेश यानी परीक्षण आवेश, आवेश। ओके, सो ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है सोर्स चार्ज और ये कहलाता है टेस्ट चार्ज। तो ध्यान से देखिए कि टेस्ट चार्ज जो है कितना बल झेल रहा है, F बल झेल रहा है। तो अगर Q not परिमाण पर लगने वाला बल कितना है F, तो इकाई आवेश पर लगने वाला बल कितना होगा F अपॉन क्यू नॉट. बिल्कुल, सो इसको बोलते थे चुंबकीय विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E is equal to F upon Q naught. तो ये अदिश रूप में मैंने परिमाण के फॉर्म में दी है, E is equal to F upon Q naught. और बिल्कुल ऐसा ही ऐसा कुछ कंसेप्ट है इसका भी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का। मान लीजिए कि यहाँ पर कोई आपके पास में ध्रुव रखा हुआ है, ओके, ये ध्रुव है, और इस ध्रुव के आसपास में कहीं पर एक परीक्षण ध्रुव ये रखा हुआ है, एक परीक्षण ध्रुव ये रखा हुआ है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये इस बल महसूस करेगा, क्या महसूस करेगा, बल। ओके, तो मान लीजिए एम नॉट पर लगने वाला बल कितना है, एफ है। ओके, एम नॉट पर लगने वाला बल कितना है, एफ है। तो इकाई ध्रुव प्राबल्य पर लगने वाला बल कितना होगा, एफ अपॉन एम नॉट. इकाई ध्रुव प्राबल्य पर लगने वाला बल कितना होगा, एफ अपॉन एम नॉट. तो चुंबकीय क्षेत्र के किसी बिंदु पर इकाई ध्रुव प्राबल्य पर लगने वाला जो बल होता है उसे हम बोलते हैं उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तो इकाई ध्रुव प्राबल्य पर लगने वाले बल को ही हम बी बोलते हैं, और बी is equals to हो गया F upon M naught, F upon M naught. M naught क्या है? परीक्षण ध्रुव। एम नॉट क्या है? परीक्षण ध्रुव। किताबों में आपको ये परीक्षण ध्रुव डायरेक्टली एम ले लेते हैं तो B is equals to F upon M भी मिल जाएगा। B is equal to F upon M. तो यहाँ से एफ क्या बन जाएगा? एफ बन जाएगा एम बी। एफ क्या बन जाएगा? एम बी। तो ये कहलाता है चुंबकीय बल। नोट कर लीजिए, ये चुंबकीय ध्रुव पर लगने वाला बल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। F is equals to M B, बहुत काम में आएगा आपकी ये। ओके, क्या देखा अपन ने? एफ इज इक्वल्स टू अदिश रूप में एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? एम बी। और सदिश रूप में यदि बात की जाए तो एफ सदिश इक्वल टू एम इंटू क्या? बी सदिश। ठीक है, तो ये सदिश रूप में है और ये अदिश रूप में है। ठीक है, ऊपर वाला केवल परिमाण देगा, नीचे वाला आपको दिशा का भी ज्ञान कराएगा। और इस यदि इसका रिश्ता देखा जाए विद्युत बल से तो एफ इज इक्वल टू हमने क्या पढ़ा था? क्यू ई, और एफ सदिश is equal to Q into E सदिश। जी हाँ, तो ये आपने देखा था चुंबकीय बल और विद्युत बल। ओके, और यहाँ से हमारे पास परिभाषा कितनी आ चुकी है? बी परिमाण की बात में करेंगे तो बी इज इक्वल टू एकांक ध्रुव प्राबल पर लगने वाले बल को हम बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, और एकांक आवेश पर लगने वाला जो बल होता है दैट इज इक्वल टू विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। दोनों बातें हमने यहाँ पे क्लियर कर ली हैं। आइए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का हम डेरिवेशन निकालते हैं। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का हम क्या निकालते हैं? डेरिवेशन निकालते हैं। ठीक है, मान लीजिए आपके पास में कोई यहाँ पर ध्रुव सोर्स है, ओके, और यहाँ पर क्या है, कोई टेस्ट ध्रुव है, ओके, बात दोनों की ध्रुव प्राबल एक है एम और एक है एम जीरो। तो कूलाम के नियम से इस पर लगने वाला बल, दोनों के बीच की दूरी आर मान लीजिए, ओके, तो कूलाम के नियम से इन पर लगने वाला बल कितना होगा भाई साहब? कल पढ़ाया था आपको मैंने, F equal to mu zero upon four pi into M into M naught upon कितना हो जाएगा आर का स्क्वायर, ये होता है। तो अब यहाँ से देखिए एकांक ध्रुव प्राबल पर लगने वाला बल, ये ये देखिए ये किस पर लगने वाला है? एम जीरो पर। किस पर लगने वाला बल है ये? एम जीरो पर। ओके, थोड़ा सा यहाँ पे, हम्म, ठीक है, तो एम जीरो पर लगने वाला बल भाई साहब आपको कितना दिया जा रहा है? F equal to mu zero upon four pi M M naught upon R square. Okay, तो आर स्क्वायर. तो एकांक आवेश पर लगने वाला बल, आप जानते हैं कि एम जीरो पर लगने वाला बल कितना है? एम जीरो आवेश पर लगने वाला बल कितना है? आवेश नहीं, ध्रुव पर लगने वाला बल एफ है। तो एकांक पर लगने वाला बल कितना होता है? एफ अपॉन एम नॉट. और इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं क्या? इसी को हम बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। बी को बोलते हैं F upon M naught. Okay, B को बोलते हैं एफ अपॉन एम नॉट. तो हमें यहाँ तो बी निकालना है, तो B is equal to F upon क्या कर देंगे हम? एम नॉट कर देंगे, क्योंकि ये हमारा परीक्षण ध्रुव है। Okay, so one upon M naught और बी की वैल्यू पुट कर दीजिए। बी की वैल्यू क्या है? Mu naught upon four pi into M M naught upon कितना हो गया? आर का स्क्वायर। एम नॉट से एम नॉट कैंसिल कर दीजिए। फाइनली फार्मूला आपके पास आ चुका है mu naught upon four pi into M upon R का स्क्वायर। तो ये बन गई आपके पास में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। ओके बच्चों, तो B is equal to mu naught upon four pi into M upon R square, ये बन चुकी है आपके पास में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता।
बहुत बढ़िया। अब आगे चलते हैं, देखते हैं आगे क्या है भाई कंसेप्ट में। तो बी की वैल्यू आ चुकी है, यहाँ बी की इकाई जो होती है टेस्ला होती है, ओके। बी जो होती है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ओके, क्या होती है बी की इकाई? टेस्ला। नोट कर लीजिए, एक सदिश राशि है और इसकी इकाई क्या होती है? टेस्ला, ओके। तो किसी बिंदु पर, ओके, किसी स्रोत आवेश के कारण, आवेश नहीं बोलेंगे यहाँ पे, ध्रुव बोलेंगे, चुंबकीय ध्रुव के कारण किसी बिंदु पर लगने वाली चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, जो आर दूरी पर होती है, B is equal to mu naught upon four pi into, okay, कितना हो जाएगा, एम अपॉन आर का स्क्वायर। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको आप याद रखिए, ओके। क्या समझ में आ रहा है देखिए ध्यान से। यहाँ मजे की बात यह है कि जितना ज़्यादा बी प्रोपोर्शनल टू एम, कितना प्रोपोर्शनल टू एम, मतलब आपका स्रोत ध्रुव जितना ज़्यादा बढ़िया है, जितना मजबूत है आपका स्रोत ध्रुव का ध्रुव प्राबल्य जितनी ज़्यादा है वो उतना ही ज़्यादा होगा, उसकी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उतनी ज़्यादा होगी। और B is inversely proportional to R square, मतलब स्रोत ध्रुव से दूरी जितनी ज़्यादा ले रहे हैं आप, उतना चुंबकीय क्षेत्र क्या होता जाएगा, घटता जाएगा, उतना चुंबकीय क्षेत्र घटता जाएगा। मतलब स्रोत ध्रुव से आप जितना दूर जाएंगे चुंबकीय क्षेत्र उतना आपका कम होता जाएगा। एक बात, चलिए आइए, ये हो चुका है। अब इसके बाद चुंबकीय बल भी हमने देख लिया, अभी अभी देखा आपको कि एम ध्रुव प्राबल्य पर लगने वाला चुंबकीय जो बल होता है, ओके, वो कितना होता है। चुंबकीय बल आपको मैंने बताया F equal to M B हुआ करता है, जो कि बहुत समझ में भी आ गया हमारा, ओके। तो कि एक इस, इसको थोड़ा सा और यदि इसमें लाइट मारी जाए तो कैसे काम करेगा, थोड़ा देख लेते हैं इसको। ये देखिए, जैसे वहाँ पर चुंबकीय विद्युत क्षेत्र ई होता था, क्या होता था, विद्युत क्षेत्र ई, और विद्युत क्षेत्र ई पर एम आवेश, सॉरी क्यू आवेश हुआ करता था, तो लगने वाला विद्युत बल कितना होता था, F equal to Q E, okay. इसी प्रकार से मान लीजिए यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र बी है, चुंबकीय क्षेत्र क्या है, बी, और इस पर ध्रुव प्राबल्य क्या रखा हुआ है, एम, क्या रखा हुआ है, एम, तो इस पर भी लगने वाला बल कितना होगा, एफ इज इक्वल टू होगा M B, F equal to M B, okay. एक मजे की बात बताऊं बच्चों कि देखिए वहां पे क्या होता था कि जब धनावेश होता था, ओके, धनावेश, तो उस पर लगने वाला बल जो होता था क्षेत्र की दिशा में ही होता था, है ना, क्षेत्र की दिशा में ही बल लगता था। क्यों? क्योंकि F बराबर होता था प्लस क्यू ई, धनावेश के लिए Q positive होता था तो F बराबर कितना होता था, प्लस क्यू ई। परंतु ऋणावेश के लिए जो F निकलता था वो क्या हुआ करता था, माइनस क्यू ई। तो अगर विद्युत क्षेत्र आगे की तरफ है तो विद्युत बल कहाँ लगता था, पीछे। विद्युत बल कहाँ लगता था, पीछे, किसमें, ऋणावेश में। अब इसी तरीके से देखिए यहाँ पर आपके पास में विद्युत क्षेत्र, सॉरी चुंबकीय क्षेत्र आगे की तरफ है और आप यहाँ पर क्या ले रहे हैं, नॉर्थ पोल। क्या ले रहे हैं, नॉर्थ पोल, क्योंकि चुंबकीय ध्रुवों में दो प्रकार की प्रकृति होती है, एक होती है नॉर्थ, एक होती है साउथ। तो नॉर्थ पोल पर जो लगने वाला बल होगा बच्चों वो आगे की तरफ होगा, ओके, आगे की तरफ, मतलब इस पर बल भी कहाँ लगेगा, आगे लगेगा। एक बार इसको फ्रेश पेज में बता देता हूँ मैं, यस, ये देखिए, ये आपके पास में चुंबकीय क्षेत्र है और अगर आप यहाँ पर, ये बी है चुंबकीय क्षेत्र, अगर आप यहाँ पर नॉर्थ पोल ले रहे हैं तो आप पर जो बल लगेगा वो क्षेत्र की दिशा में लगेगा, F equal to M into B, okay. ये देखिए, क्योंकि यहाँ पे नॉर्थ पोल जो होता है एज अ पॉजिटिव ट्रीट किया जाता है, क्या ट्रीट किया जाता है, धनात्मक के जैसे ट्रीट किया जाता है। परंतु यदि आप यहाँ पर साउथ पोल ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, साउथ पोल, मतलब आपका जो ध्रुव है वो साउथ है, तो उस पर जो बल होगा वो कहाँ लगेगा, पीछे की तरफ लगेगा, ओके। तो इस पर जो बल होगा वो कहाँ लगेगा? पीछे की तरफ। यस, आ जाइए। चलिए, तो ये हो गया चुंबकीय बल की हमने बात कर ली है। अब अगला टॉपिक इसमें है क्या? चुंबकीय आघूर्ण। चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है? चुंबकीय आघूर्ण देखिए, आपने विद्युत आघूर्ण देखा था, बिल्कुल उसी के जैसे चुंबकीय आघूर्ण होता है। ओके भाई देखो, दुनी देखो विद्युत द्विध्रुव जो होता है, विद्युत ध्रुव में क्या हुआ करता था? एक होता था माइनस क्यू और एक होता था प्लस क्यू। बट विद्युत द्विध्रुव के साथ एक कंडीशन ये भी थी कि जो विद्युत पोल हुआ करते थे, यानी कि विद्युतीय आवेश, वो विलगित रूप से, माने अलग अलग रूप से एग्जिस्ट किया करते थे। आप मतलब अकेला माइनस क्यू भी बना सकते हो और आप अकेला प्लस क्यू भी बना सकते हो। ये तो फिलहाल माइनस क्यू है और आप अकेला क्या है, प्लस क्यू भी बना सकते हो। मतलब आप एकल आवेश प्राप्त कर सकते थे प्रैक्टिकली, है ना। हमने कैसे प्राप्त किया था? चार्जिंग से। तो एकल आवेश प्राप्त करना संभव है और इस व्यवस्था को अपन क्या बोलते थे? विद्युत ध्रुव। परिभाषा क्या थी? अगर दो विपरीत और बराबर आवेशों को एक दूसरे से बहुत ही कम दूरी पर रखा जाता है, इसके बीच की दूरी को क्या बोलते हैं अपन? Two L. ओके, तो दो विपरीत और बराबर आवेशों को एक दूसरे से बहुत कम दूरी पर रखा जाता है, तो इस व्यवस्था को क्या बोलते हैं? विद्युत ध्रुव। बिल्कुल वही वाली डेफिनेशन यहाँ पर लगाइए। अगर दो विपरीत एवं बराबर ध्रुव, ओके, तो विपरीत और बराबर ध्रुव क्या होता है भाई? क्यू की जगह कौन खेलता है? साउथ खेलता है, एम साउथ, और यहाँ कौन खेलता है? एम नॉर्थ। अगर दो विपरीत और बराबर चुंबकीय ध्रुवों को एक दूसरे से बहुत ही कम दूरी पर रखा जाता है, इनके बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं? टू एल, जिसका हिंदी में नाम है प्रभावकारी लंबाई। क्या नाम है? प्रभावकारी लंबाई। ओके, यस, खैर इसको बोलो या ना बोलो कोई दिक्कत नहीं है। तो टू एल, ओके, ये प्रभावकारी लंबाई है, इनके बीच की दूरी कम है, इस व्यवस्था को क्या बोलते हैं? चुंबकीय द्विध्रुव। ओके, तो ये जो होता है निगेटिव के जैसे काम करता है साउथ पोल, ओके, और ये किसके जैसे काम करता है? पॉजिटिव के जैसे। तो चुंबकीय द्विध्रुव की जो दिशा होती है, चुंबकीय द्विध्रुव की दिशा, वहां पे विद्युत ध्रुव को किससे डिनोट करते थे? पी वेक्टर से। किससे डिनोट करते थे? पी वेक्टर से। और माइनस क्यू से प्लस क्यू जाता था। चुंबकीय द्विध्रुव जो है वो कहाँ से जाएगा? साउथ से लेके नॉर्थ जाएगा, और इसे एम से डिनोट करते हैं। इसे किससे डिनोट करते हैं? एम से। अब बात आती है चुंबकीय द्विध्रुव होता कितना है, चुंबकीय द्विध्रुव का परिमाण कितना होता है। तो एम का परिमाण, ओके, इक्वल टू कितना हो जाएगा? जैसे वहां पे होता था पी का परिमाण कितना होता था? Q into two L, Q into two L. अब ध्यान से देखो, यदि हम परिमाण की बात करें तो साउथ का जितना ध्रुव प्राबल्य होता है उतना नॉर्थ का ध्रुव प्राबल्य होता है, दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं। दोनों क्या होते हैं? बराबर। साउथ का ध्रुव ध्रुव प्राबल्य इक्वल टू नॉर्थ का ध्रुव प्राबल्य। तो यहाँ पर आप किसी का भी ध्रुव प्राबल्य ले लो, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव आना नहीं है, एम ले लिया, ओके, एम, और मल्टीप्लाई दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी एम इंटू टू एल, तो ये बन जाएगा आपके पास में जो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण होगा एम इक्वल टू अदिश फॉर्म में M equal to M into small M into कितना? टू एल। यदि इसकी इकाई की बात की जाए, इसकी इकाई देखिए तो एम की जो इकाई बनेगी वो क्या बनेगी भाई? एम स्मॉल एम क्या पढ़ा अपन ने? एम्पियर मीटर, और टू एल भी क्या होता है? मीटर होता है। तो ये क्या बन गया अपना ampere metre square, ampere metre square. तो जो टोटल एम की इकाई बनेगी वो बनेगी एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, देखिएगा स्मॉल एम क्या है? स्मॉल एम है ध्रुव प्राबल्य, स्मॉल एम जो है वो क्या है? ध्रुव प्राबल्य। ओके, जैसे इंग्लिश में बोलते हैं pole strength, pole strength, strength, okay. और कैपिटल एम क्या है? कैपिटल एम जो होता है उसका नाम है चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, ओके, जो कैपिटल एम है उसका नाम है चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। In English it is called magnetic dipole moment. Magnetic dipole moment मतलब द्विध्रुव की ताकत का अंदाजा अगर आपको लगाना है तो उसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण बताएगा। जिसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण बहुत ज़्यादा होगा उसका जो होगा मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट भी ज़्यादा होगा। जो आप केमिस्ट्री में पढ़ते हैं जिस मोमेंट के बारे में, वो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण भी होता है। आप दो तरीके के मोमेंट पढ़ते हैं केमिस्ट्री में, एक विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण और एक चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है ना। तो ये वही वाला चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण है जिसमें आपको, जिसकी वजह से आपको डायमैग्नेटिज्म और पैरामैग्नेटिज्म की, मतलब कि अनुचुंबकत्व और प्रतिचुंबकत्व प्रकार के अणु देखने को मिलते हैं, वो, वो इसी की वजह से कुछ ना कुछ हुआ करता है, ठीक है। चलिए ये हो गई बात। तो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की बात कर ली है। इसके बाद अक्षीय निरक्षीय स्थिति में, चुंबक के अक्षीय स्थिति में देखिए बिल्कुल जैसे विद्युत क्षेत्र का डेरिवेशन है, ये दोनों डेरिवेशन आप कर लेंगे। ओके, देन इसके बाद एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखे हुए थीटा कोण पर रखे हुए दंड चुंबक पर कार्य करने वाले बलयुग्म का आघूर्ण। देखो भाई, जो दंड चुंबक हुआ करता है उसमें समान बराबर और विपरीत आवेश कुछ ही दूरी पर हुआ करते हैं, ठीक है ना। तो जो दंड चुंबक होता है वो किसके जैसे काम करता है, वो काम करता है एक चुंबकीय द्विध्रुव के समान। किसके समान? चुंबकीय द्विध्रुव के समान। ये मान लीजिए आपके पास में दंड चुंबक है, ओके। यहाँ पर देखिए नॉर्थ साउथ पोल ले लीजिए, ओके, एम साउथ, और यहाँ पर क्या ले लीजिए, एम नॉर्थ। मैं इसलिए लिखता हूँ साउथ और नॉर्थ की आपको समझ में आए, है ना। दोनों में एम लिख दूंगा तो आपको कंफ्यूज हो जाओगे, बट याद रखना कि एम नॉर्थ का ध्रुव प्राबल और एम साउथ का ध्रुव प्राबल हमेशा क्या होता है, बराबर होता है। दुनिया का कोई ऐसा मैग्नेट, मतलब आप बार मैग्नेट नहीं बना सकते हो कि ये अलग हो और ये अलग होगा, दोनों ध्रुव प्राबल बराबर होंगे। चाहे आप इसको चक्की में डाल के पीस देंगे, उसके बाद भी जो सबसे छोटा टुकड़ा बनेगा वो भी एक क्या बनेगा, वो भी एक द्विध्रुव ही बनेगा। क्या बनेगा? द्विध्रुव ही बनेगा। मतलब सच्चाई ये है बच्चों कि चुंबक के द्विध्रुव को कभी भी अलग नहीं किया जा सकता। अगर आप इसको जितने टुकड़े में तोड़ दोगे तो ये नया छोटा मैग्नेट बनेगा, फिर से यहाँ पे क्या बना लेगा साउथ, और यहाँ पे क्या बना लेगा नॉर्थ। ओके, इसको भी तोड़ दोगे तो ये बना लेगा साउथ और ये बना लेगा नॉर्थ। मतलब आप कभी भी कितना भी कोशिश कर लो, आप चुंबक के टुकड़े टुकड़े कर दो, मगर आप उसको द्विध्रुव अलग नहीं कर सकते हो, उसको आप एकल ध्रुव के रूप में प्राप्त नहीं कर सकते हो, ये आपका द्विध्रुव ही रहेगा, है ना मजे की बात। बस क्या होता जाएगा, अगर आप इसके टुकड़े टुकड़े कर रहे हो तो जो बीच की दूरी है वो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। बीच की दूरी कम होती जाएगी, और भाई बीच की दूरी कम होती जाएगी तो चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है, है ना, एम इंटू दोनों के बीच की दूरी टू एल, तो भैया टू एल अपने आप में क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, तो एम की भी पावर क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। एम की पावर क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। मतलब चुंबक का चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण लगातार कम होता जाएगा। आइए, तो हम बात कर रहे थे चुंबक पर लगने वाले बलयुग्म के आघूर्ण की। तो चुंबक में तो ठीक है भाई साहब, आप चलिए यहाँ पे अपन ने एक चुंबक रख लिया, ओके, यहाँ पे इसका नॉर्थ पोल है, एम नौ, एम, एम साउथ है, और यहाँ पे एम नॉर्थ है, और इसको हमने एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी पे आरोपित कर दिया। इस तरीके से इस पे चुंबकीय क्षेत्र आरोपित कर दिया है, तो ये चुंबकीय क्षेत्र बी लग रहा है। अभी मैंने बताया था नॉर्थ, जो नॉर्थ पोल होता है, उत्तरी पोल, वो वो हमने क्या माना है, वो रेफरेंस पोल माना है। मतलब जैसे वहाँ पर धनात्मक को रेफरेंस माना था, वैसे ही नॉर्थ को भी यहाँ पर रेफरेंस माना है। तो उस पर लगने वाला बल कहाँ होता है, क्षेत्र की दिशा में। और अभी अभी मैंने बताया कि चुंबकीय बल कितना होता है, F equal to M into B सदिश। तो भैया ये चुंबकीय बल इसमें अब सदिश तो हटा दो क्योंकि अपन ने दिशा तो खुद ले ली है। तो यहाँ पर लगने वाला चुंबकीय बल कितना होगा, एम बी। और इस पर लगने वाला चुंबकीय बल क्या होगा, विपरीत दिशा में होगा, कितना होगा, एम बी। तो आप देखिए बराबर और विपरीत बल जो लग रहे हैं, बराबर और विपरीत बल लग रहे हैं, क्लियर है ना। और इनकी जो एक्शन लाइन है वो अलग अलग है। याद रखिएगा अगर कभी भी एक्शन लाइन सेम होती है तो टॉर्क एक्ट नहीं करता। टॉर्क यानी कि बलयुग्म, टॉर्क यानी बलयुग्म एक्ट नहीं करता। जैसे ये देखिए, ये बल की एक्शन लाइन क्या है, सेम है, तो इसमें एक्ट नहीं करेगा। मगर इसकी एक्शन लाइन देखिए ये पीछे जा रही है और इसकी एक्शन लाइन यहाँ जा रही है, दोनों की एक्शन लाइन में इतना बड़ा गैप है। ओके, दोनों बलों के बीच में इतना बड़ा गैप है, मतलब इनमें टॉर्क लगेगा। तो कैसे टॉर्क का फॉर्मूला होता है, टॉर्क बराबर होता है बल गुणे लंबवत दूरी, बल गुणे लंबवत दूरी, दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी। तो भाई यहाँ पे बल कितना लग रहा है, यहाँ पे बल लग रहा है एम बी, ओके। और यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी को हम क्या बोलते हैं, टू एल। क्या बोलते हैं, टू एल। अगर ये कोण थीटा है तो ये वाला कोण भी कितना होगा, थीटा, ये वाला कोण भी थीटा होगा। तो इन टू हम इसको निकाल लेते हैं, ये कितना हो जाएगा, ये एक्स मान लीजिए, ये चीज़ आपको निकालनी है, ओके। इसको क्या मान लीजिए, एक्स मान लेता हूँ, जो चीज़ अपन को निकालनी है। ये देखिए ये चीज़ आपको निकालनी है, इसको अपन ने एक्स मान लिया, ओके। ये आपके लिए तो क्या लगा देंगे, साइन थीटा। साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब तो एक्स है और ये कितना है टू एल, तो एक्स इंटू टू एल कितना हो गया, एक्स इक्वल टू हो गया टू एल साइन थीटा। तो यहाँ पे पुट कर दीजिए, तो torque equal to small M small B into two L sine theta. तो देखिए टॉर्क की वैल्यू कितनी होगी, टॉर्क इज इक्वल टू, देखो एक काम करो, एम के साथ में टू एल को ले लो, एम के साथ में किसको ले लो, टू एल को, और बाद में पीछे क्या कर दो, बी साइन थीटा। और अभी अभी मैंने पढ़ाया है एम इंटू टू एल क्या होता है, कैपिटल एम, क्या होता है, कैपिटल एम। तो टॉर्क का फॉर्मूला हो गया torque equal to M B sine theta, M B sine theta. तो ये अदिश रूप में टॉर्क का फॉर्मूला है, ओके। किस रूप में, अदिश रूप में। क्या देखा आपने, टॉर्क का जो फॉर्मूला आया हमारे पास, torque is equal to capital M capital B और क्या हो गया, साइन थीटा। ये आपका टॉर्क का फॉर्मूला बन गया है, ठीक है। अच्छा आप देखिए ध्यान से, कौन किसकी तरफ घूमा है, एम बी की तरफ घूमा है कि बी एम की तरफ घूमा है। तो यहाँ पर ऐसा आपका गया था एम गया था ना, आपके पास क्या गया था ये एम, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, और इस तरफ क्या गया था बी, इस तरफ क्या गया था बी। तो एम जो है बी की तरफ घूमने का प्रयास करेगा, मतलब ये इस तरफ घूमेगा। तो वेक्टर रूप में इसको हम क्या लिखेंगे, टॉर्क सदिश बराबर एम का बी की तरफ घूमना, मतलब M cross B, M cross B. Okay, special case ले लेते हैं number one, theta equal to zero degree, theta equal to zero degree. तो भैया जब theta equal to zero degree है तो टॉर्क भी कितना हो जाएगा, साइन जीरो पुट कर दो, साइन जीरो बराबर कितना हो जाएगा, जीरो। तो भैया जब थीटा जीरो डिग्री है तो टॉर्क लगने वाला, बलयुग में लगने वाला कितना हो जाएगा इस पर, जीरो। मतलब इसको बोलते हैं स्थायी संतुलन। क्या बोलते हैं, स्थायी संतुलन की अवस्था, इसको बोलते हैं स्थायी संतुलन की अवस्था, क्योंकि यहाँ पर टॉर्क ज़ीरो लग रहा है और क्षेत्र की दिशा में ये आ जाएगा, इस तरीके से रोटेट होकर के ये क्षेत्र की दिशा में आ जाएगा, इसको बोलते हैं स्थायी संतुलन। दूसरा लीजिए, अगर थीटा बराबर 180 डिग्री आप ले लेंगे तो ये जो ये जो चीज़ है ये घूम करके कहाँ चला जाएगा, पीछे चला जाएगा। ओके, मतलब ये जो टॉर्क है ये इसके इस तरफ हो जाएगा, मतलब ये यहाँ हो जाएगा। क्लियर हो गया, मतलब ये नॉर्थ पोल यहाँ आ जाएगा और साउथ पोल यहाँ आ जाएगा। इस समय देखिए क्षेत्र के साथ जो कोण बन रहा है वो कितने डिग्री बन रहा है इधर, क्योंकि बी जा रहा है यहाँ और एम जा रहा है यहाँ। ये एक प्रकार का संतुलन तो है मगर पूर्ण रूप का संतुलन नहीं है, इसलिए यहाँ पर टॉर्क तो जीरो होगा मगर फिर भी ये कहलाएगा अस्थायी संतुलन। क्या कहलाएगा ये? अस्थायी संतुलन। ठीक है, तो यहाँ पर ये टॉर्क की बात कंप्लीट हो चुकी है। और के टॉर्क लगने वाला कितना होता है, एम बी साइन थीटा। अब इसके बाद बात करते हैं धारावाही लूप या धारावाही कुंडली चुंबकीय द्विध्रुव की जगह काम करता है, जिसका चुंबकीय आघूर्ण एम बराबर एन आई ए होता है। आइए इसको प्रूफ कर देते हैं। देखिए हमने इसके पहले चुंबकीय क्षेत्र वाले चैप्टर में आपको बताया था कि कोई भी धारावाही कुंडली या धारावाही लूप होता है उस पर क्या लगता है, उस पर बलयुग्म काम करता है। और वो बलयुग्म मैंने आपको बताया था टॉर्क इक्वल टू होता है बीना sine theta, B I N A sine theta. और अभी अभी मैंने बताया आपको कि जो <clears throat> देखिए इसमें क्या हुआ करता था, ये ये किसके जैसे काम करता था, चुंबकीय द्विध्रुव। क्यों? क्योंकि इसमें एक सिरा इसका नॉर्थ बन जाता था और पीछे वाला क्या बन जाता था, साउथ। मतलब डिपेंड करता था करंट की डायरेक्शन पे वो नॉर्थ साउथ कौन सा बनेगा, और बनता तो था। तो नॉर्थ और साउथ बनने के कारण इससे हम क्या बोल देते थे कि हर कुंडली क्या है, एक चुंबकीय द्विध्रुव के जैसे काम करती है। किसके जैसे काम करती है? चुंबकीय द्विध्रुव। और उसका आघूर्ण ये हुआ करता था। और अभी अभी आपने पढ़ा है कि चुंबकीय द्विध्रुव का आघूर्ण एम के पदों में क्या होता है, एम बी साइन थीटा। क्या होता है, एम बी साइन थीटा। यदि दोनों इक्वेशन को आप कंपेयर करा दें यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, देखिए यदि आप दोनों इक्वेशन को यहाँ पे कंपेयर करा दें तो क्या हो जाएगा भाई, बीना sine theta, B I N A sine theta is equal to कितना हो जाएगा, एम बी साइन थीटा। तो साइन से साइन कैंसिल कर दीजिए, यहाँ पे बी से बी कैंसिल कर दीजिए। ओके, तो देखिए आपके पास मज़ेदार बात क्या है, जो चुंबकीय आघूर्ण आ रहा है इस कुंडली का वो कितना आ रहा है, एन आई ए। क्या आ रहा है, एन आई ए। ओके, तो चुंबकीय आघूर्ण की इकाई यहाँ से भी आपको पता चल रही है भाई साहब। देखो आई का मतलब क्या होता है, एम्पियर। आई का मतलब क्या होता है, एम्पियर। और ए क्या होता है, मीटर स्क्वायर। ए क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो पहले हमने किससे निकाली थी, M equal to small M into two L से, तो वहाँ से क्या आ गई थी, वहाँ से भी आई थी एम्पियर मीटर स्क्वायर आई थी ना। और यहाँ से भी क्या आ रही है, एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो अगर आपके पास कोई एन फेरो वाली कुंडली है, अगर आपके पास कोई एन फेरो वाली कुंडली है तो एन फेरो वाली कुंडली का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, एन आई ए। क्या हो जाएगा, एन आई ए। ओके, तो इसको नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है और कॉम्पिटेटिव में तो बहुत ज़्यादा आता है ये। एम इक्वल्स टू होता है एन आई ए, जहां एन है फेरों की संख्या। अगर मान लीजिए किसी कुंडली में एक फेरे हैं, एन बराबर वन है, तो एम बराबर कितना होगा, आई इंटू ए। एक फेरे के लिए एम बराबर होता है आई इंटू ए।
यस, <clears throat> अब ये नाभिक वाला पार्ट तो है नहीं, इसको रिमूव कर दिया तो इसको अभी छोड़ देते हैं। चलिए अब इसके बाद है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ। तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ क्या होती हैं भाई साहब? चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ वे बंद वक्र होती हैं जिसमें से, जिसमें एकांक उत्तरी ध्रुव स्वतंत्रता पूर्वक गमन किया करता है। ओके, ये माना जाता है कि नॉर्थ पोल यहाँ से निकलता है, एक आवेश यहाँ से निकलता है और एकांक ध्रुव जो है स्वतंत्रता पूर्वक जिस रास्ते को गमन करता है उस रास्ते को बोलते हैं चुंबकीय बल रेखाएँ। क्या बोलते हैं? चुंबकीय बल रेखाएँ। अब ऐसा नहीं समझ लीजिएगा कि चुंबकीय बल रेखाएँ का पैटर्न केवल यही होता है, ये दंड चुंबक के लिए पैटर्न दिया गया है। ओके, जिस, जिस अलग प्रकार का कंडक्टर होगा, अलग प्रकार की ज्यामिति होगी, अलग प्रकार का चुंबक होगा, सबके लिए पैटर्न क्या होता है? अलग अलग होता है। समझ गए ना? तो यहाँ पर ये पैटर्न इसका चुंबकीय बल रेखाओं का इस प्रकार से होता है। बट प्रॉपर्टी पता चल रही है कि इसमें जो होता है नॉर्थ पोल गमन किया करता है, नॉर्थ पोल स्वतंत्रता पूर्वक गमन करता है, इसलिए ये रेखाएँ कैसी होती हैं? बंद वक्र। कैसी होती हैं? बंद वक्र। नॉर्थ निकल करके साउथ की तरफ जाता है, ये बंद वक्र हुआ करती हैं। और प्रॉपर्टी पढ़ते हैं, देखिए किसी चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखा वह वक्र है जिसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है। जी हाँ, अगर मान लीजिए आप किसी भी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच लें, ये जैसे ये सॉरी काट दिया मैंने, इसको स्पर्श रेखा मान लीजिए ऊपर से टच करके यह इधर ले लीजिए, ये देखिए, तो इस बिंदु पर देखिए इस तरीके से यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा यहाँ होगी, इस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा यहाँ होगी, इस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा यहाँ होगी। तो मतलब बल रेखाओं के किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा जो होती है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करती है। चुंबक के बाहर इसकी दिशा क्या होती है? नॉर्थ टू साउथ, और चुंबक के अंदर की दिशा साउथ टू नॉर्थ। ठीक है, ये हो गया। दो क्षेत्र रेखाएँ आपस में एक दूसरे को नहीं काटती हैं, जानते ही हैं आप लोग, दो रेखाएँ एक दूसरे को आपस में नहीं काटती हैं। एक समान चुंबकीय क्षेत्र, क्षेत्र रेखाएँ परस्पर समानांतर होती हैं। जी हाँ, देखिए मैं बात कर रहा हूँ एक समान चुंबकीय क्षेत्र की, तो ये आपके सामने जो क्षेत्र दिखाई दे रहा है ना, ये है एक समान चुंबकीय क्षेत्र। ध्यान से देखो, इनमें दो रेखाएँ आपस में क्या है? समानांतर, मतलब हर जगह क्षेत्र बराबर है। अगर आप ध्यान से देखो इस क्षेत्र के बारे में, हम्म, ये देखिए, तो साफ दिख रहा है कि यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाएँ ज़्यादा हैं, मतलब यहाँ पे क्षेत्र क्या होगा? क्राउड होगा। यहाँ पे क्षेत्र जा होगा, ज़्यादा होगा, तो यहाँ पे बी क्या लिखेंगे? हाई, और यहाँ पे बी क्या होगा? लो। तो यहाँ पर क्षेत्र की दिशाएँ भी एक जैसी होती हैं, दिशा बताती है कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा नहीं बदल रही है, और समानांतर की दूरी बताती है कि इनके बीच का गैप सेम है, मतलब चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण सेम है। आई बात समझ में ना? मतलब अगर आप ये कर देंगे ना दूसरा वाला डायग्राम, तो यहाँ पर दिशा तो वही रहेगी, मगर परिणाम या परिमाण यहाँ पे बढ़ गया और यहाँ पे परिमाण घट गया। तो भाई इसका भी ध्यान रखना है। जहाँ क्षेत्र रेखाएँ सघन होती है वहाँ चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? प्रबल होता है। चुंबकीय क्षेत्र में उस बिंदु को उदासीन बिंदु कहते हैं जहाँ पर परिणामी क्षेत्र शून्य होता है। इस बिंदु से होकर एक भी रेखा नहीं गुजरती। जी हाँ, बिल्कुल जैसे विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र में जहाँ पर विद्युत क्षेत्र ज़ीरो हुआ करता था। ओके, याद आएगा होगा आपको कंडक्टर वाला फील। यहाँ पर अंदर विद्युत क्षेत्र कितना होता था? ज़ीरो। और जहाँ विद्युत क्षेत्र ज़ीरो होता है उसके अंदर कभी विद्युत बल रेखाएँ बदल गुजरती नहीं है। आप इमेजिनरी रूप से मानते थे यहाँ से आती थी और यहाँ से निकल जाती थी, यहाँ से आती थी और यहाँ से निकल जाती थी, याद है आपको, है ना। यहाँ से आती थी और यहाँ से इस तरीके से निकल जाती थी, मगर अंदर किसी भी प्रकार की बल रेखा प्रेजेंट नहीं होती। तो ठीक है, उसी प्रकार से चुंबकत्व के केस में उदासीन बिंदु, मान लो ये नॉर्थ पोल है और यहाँ भी क्या है, नॉर्थ पोल है, तो यहाँ से बल रेखाएँ बाहर निकलेंगी। ओके, यहाँ से बल रेखाएँ बाहर निकलेंगी, यहाँ से भी बल रेखाएँ क्या निकलेंगी, बाहर निकलेंगी। इस क्षेत्र में कोई बल रेखा प्रदर्शित नहीं होगी। इस बिंदु को क्या बोलेंगे, उदासीन बिंदु। क्या बोलेंगे इसको, उदासीन बिंदु। ये हो गया। अब <clears throat> ये हो गया, ठीक है ना। अब इसके बाद देखिए धारावाही परिनालिका। अब एक चीज़ देखिए, इसमें कुछ चीज़ें और हैं, परिनालिका तो बाद में डिस्कस करेंगे। ये चीज़ें, तीन चीज़ें देखिए, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में छड़ चुंबक पर कार्य करने वाला प्रत्यानयन बल मैंने बता दिया आपको, टॉर्क बराबर M B sine theta, vector form में torque equal to M cross B. उस चुंबकीय आघूर्ण या उस प्रत्यानयन बल के आघूर्ण के बराबर होता है जो उस पर उस समय कार्य करता है जब उसे एकांक तीव्रता के एक समान चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखा जाता है। चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक ये है। देखिए मालूम है क्या कह रहा है, ये चुंबकीय आघूर्ण की परिभाषा आपको बता रहे हैं। यहाँ पर ये चुंबकीय आघूर्ण की परिभाषा बता रहे हैं कि चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है, किसके पदों में, बलयुग्म के आघूर्ण के पदों में। ये बता रहे हैं बलयुग्म के आघूर्ण के पदों में। आइए इसको सरल करता हूँ, मैं समझाता हूँ। देखिए आपके पास क्या डेरिवेशन आया है, आपके पास आया है टॉर्क बराबर M B sine theta. Okay, आपको क्या करना है, मान लीजिए आपको एम के पदों में डिफाइन करना है, आप ले लीजिए बी बराबर एक टेस्ला, बी बराबर कितना, एक टेस्ला, और थीटा बराबर कितना ले लीजिए 90 डिग्री। तो जैसे ही बी बराबर आप एक टेस्ला लेंगे तो टॉर्क बराबर किसके हो जाएगा, एम, क्योंकि बी का मान वन और साइन 90 का मान कितना वन, तो टॉर्क बराबर कितना हो गया एम। ओके, तो गणितीय रूप से किसी का चुंबकीय आघूर्ण काय के बराबर होता है, उस पर लगने वाले बलयुग्म के आघूर्ण के। गणितीय रूप से किसी द्विध्रुव पर लगने वाला चुंबकीय आघूर्ण उस पर लगने वाले बलयुग्म के आघूर्ण के बराबर होता है, मगर शर्तें क्या होते हैं, उसे आप एकांक तीव्रता में रखें, मतलब बी का मान कितना हो, वन हो, और थीटा का मान कितने डिग्री, 90 डिग्री, मतलब क्षेत्र के लंबवत रखें। अब ये परिभाषा आपको समझ में आ जाएगी। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्थित छड़ चुंबक हो या कोई चुंबकीय द्विध्रुव हो पर कार्य करने वाला प्रत्यानयन बल आघूर्ण ताऊ बराबर एम बी साइन थीटा इतना होता है। किसी चुंबक के चुंबकीय आघूर्ण, किसी चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण उस प्रत्यानयन बलयुग्म के आघूर्ण के बराबर होता है जो उस चुंबक पर उस समय कार्य करता है, जबकि उसे एकांक तीव्रता बोले तो बी इक्वल टू कितना वन पर एक समान चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत यानी थीटा इक्वल टू 90 डिग्री पर रखा जाता है। आघूर्ण का मात्रक तो अपन ने इतना कर ही लिया।
अब इसके बाद भाई साहब चुंबकीय क्षेत्र में किसी को चुंबक को थीटा कोण से घुमाने में किया गया कार्य, मैंने बोला था W equal to M B best है, cos theta one minus cos theta two, बिल्कुल विद्युत क्षेत्र के जैसे कर लीजिएगा। ओके, अब इसके बाद छड़ चुंबक या चुंबकीय ध्रुव की स्थिति ऊर्जा यू बराबर minus M B cos theta, U बराबर minus M B cos theta, ये आप इसको लिख सकते हैं directly minus M dot B, clear है। अब इसके बाद है छड़ चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण एम चुंबकीय क्षेत्र के बी के समानांतर होता है तो वो स्थायी संतुलन में होता है, और यदि एंटी पैरेलल यानी कि प्रति समांतर होता है तो वो किसमें होता है, अस्थायी संतुलन में, ठीक है। तो ये हमारा पहला पार्ट जो हमने कंप्लीट कर दिया था, जिसका नाम था अपने पास में चुंबकत्व वाला पार्ट खत्म हो गया है। इसके आगे हम अगली क्लास में आपको भू चुंबकत्व यानी टेरेस्ट्रियल Magnetism, ओके, या पार्थिव चुंबकत्व जिसको पढ़ाएंगे। इसमें देखिए हमारे पास क्या क्या हो चुका है। इसमें इसमें चुंबकीय ध्रुव के रूप में धारालूप एवं इसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण हमने कर लिया। परिक्रामी इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय ध्रुव आघूर्ण सिलेबस से हट चुका है, इसको इसलिए नहीं किया है। एक छड़ द्विध्रुव चुंबक छड़ चुंबक के अनुदिश एवं अक्ष के लंबवत चुंबकीय क्षेत्र बता दिया है। अक्षीय स्थिति, निरक्षीय स्थिति, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में द्विध्रुव पर बल आघूर्ण ये भी हो चुका है। ओके, और इसके बाद की चीज़ें जो हैं वो बाकी हैं, उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Okay, so thank you so much जुड़े रहने के लिए। कमेंट जरूर करिए कैसा लगा लेक्चर आपको। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।